राश्ट्रिय मुक्त विद्धारई सिक्षर संस्थान में आप सबी का स्वागत हम प्रफसर संध्या जी अधिस्ठाता एवं विभागा द्यक्षा सिक्षा संकाय इंद्रागांधी राश्टिय जन्जाती विश्विद्याले अमरकंटग आज हमारी चर्चा का विशय है समा समाज दूसरा पधने ध्यपकंटी समाज में भूमि का और तीसरा सिक्षा की भूमिका समाज में है समाज का आर्थ है सात रहना कंग्षा को दूसरी शब्दों में कह सकते हैं दो या दो से अधिक व्यक्तियों का सम्मू समाज कहलाता है समाज अपने नागिकों के लिए विद्यालेओं को शेश्चितम संस्था बनाने का प्रयास करता है और उसके इस प्रयास की सफ़क्था उसके सिक्षकों पर नेभर होती है यहां पर विशय उठता है कि सिक्षक अपनी भूमिका का निरवाह करते है लेकिन किसके सनरक्षण में या किसके नीचे रहकर वो काम करते हैं अर्थात, शिक्षक अपना सही कारें, अपना उत्वरदायत का निर्वहन तब ही कर सकता है जबकि उसका लीडर उसको उस दिशामें निर्देशित करें लीडर सितात पर प्रधानाचारें अर्थात यहां पर यह कह सकता है कि सिक्षक और प्रधानाचार दोनों मिलकर अपनी एक विश्यश भूमिका का निर्वहन समाज के प्रती अपने तुरदायत्व को पूरा करने के लिए करते हैं अब हम बात करेंगे समाज के संधर में प्रधानाध्यापक की भूमिका अंग्रेजी शब्द प्रिंसिपल का हिंदी रूपांत्रण है प्रधानाध्यापक शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है प्रधान प्लस अध्यापक अर्थात विध्याले के समस्त अध्यापकों में पद में सबसे बड़ा और प्रमुख और दूसरा प्रधाना ध्यापक का पद अतन्त महत्पूर्ण और उत्तर दायत्वपूर्ण होता है प्रधाना अध्यापक सर्वोच अधिकारी है, प्रधाना अध्यापक सभी किर्याकलापों का प्रभाव और प्रत्यक्ष रूप से विध्यारतियों, अध्यापकों वा अन्य करमचारियों पर भी देखता है प्रधाना द्यापक योगिता, सोच एवं प्रशाश्य के चमता पर ही विध्याले की प्रगती निर्भर करती है PC REN ने कहा प्रधाना द्यापक के बारे में कि घड़ी में प्रधान कमानी, मशीन, प्रशक्र या जलियान में यंतिकरण को जो इस्थान प्राप्त है बही इस्थान किसी भी विध्याले में प्रधाना चारे का है अर्थात प्रधाना चारे सर्वे सर्वा है किसी भी विध्याले का अर्थात प्रधाना चारे समिती का मुखिया भी है प्रधाना ध्यापक की भूमिका को हम कई भागों में विवाजित करके देख सकते हैं और समझ सकते हैं जैसे योजना बनाना, व्यस्थापन करना, प्रत्यक्ष रूप से लोगों के लिए काम करना और नियंतरण करना योजना से तातपर है कि प्रधाना ध्यापक के लिए निर्णय लेना की क्या करना है और इसे हमें कैसे करना है जबकि व्यवस्थापन और संसाधनों को व्यवस्थित कैसे हम करेंगे अपने उद्देशी की प्रूपती के लिए प्रत्यक्ष रूप में लोगों के साथ अच्छी तरह से काम कैसे किया जाए और लोगों को अच्छी तरह से काम करने के लिए प्रेरित कैसे किया जाए इसके साथ साथ कि जो भी प्रदर्शन है विद्यालय समाज का एक अंग है और इस विद्यालय के अंदर में जो भी प्रदर्शन के रूप में जो भी गतिविधियां लोगों के सामने आती है उसके पीछे जो लागत है उसके मापन का कारिभी प्रधाना ध्यापक की भूमिका के अंतरगत आता है प्रधाना ध्यापक कई भूमिकाएं निभाता है जैसे दवाब नियंत्रक का, मनोबल बूस्टर का संसाधन आपूर्ती करता का तथा वातावन उत्पन करने वाला प्रधाना ध्यापक की भूमकाओं को हम कई प्रकार से देख रहे हैं दबाबनी अंतरक, मनोबल बूस्टर संसाधन आपूर्ती करता, वातावन उत्पन करने वाला कि कैसे अपने उदेशों की पूर्ती के लिए हम चीजों को आगे बढ़ाएं इसी के साथ साथ प्रधाना ध्यापक अपनी प्रबंधन के लिए कई प्रबंदिकी शैलियों का भी उपियोग करता है जैसे पारस्परिक प्रबंदिकी शैली, प्रबंदिकी शैली, विरुधात्मक शैली तधा सत्तावादी शैली विद्याला में कई कार्यों को लिए कई प्रकार के निर्ने भी लिए जाते हैं जिसके अंतरगत शामिल होना, समझाता करना, वारता करना, व्यापार गध्धमकी, दबाब और निसंदे व्यापार जैसी गतिविधियां आती हैं प्रधाना ध्यापक की कुछ सामानी भूमिकाओं के अलावा कुछ महत्मूर भूमिकाओं भी हैं जैसे निर्देशक उतक्रस्टता को प्रोथसाहित करना कि कैसे प्रधाना ध्यापक एक निर्देशक के रूप में अपनी उतक्रस्टता को प्रोथसाहित करेगा कक्षा में उसे जाना है और जाना चाहिए सिक्षण चिंताओं के बारे में सिक्षकों के साथ में बात करें कारिकरम का समीक्षा और उसका पुनुरधार कैसे किया जाए उसके बारे में भी चर्चा शुरू करें और विध्याले के जीवन में उसकी सक्रिय भागीदारी होती है एक प्रधाना अध्यापक होने की नाते प्रधाना अध्यापक को समय समय पर कक्षा में जाना चाहिए जिसके अधार पर वो विध्यार्तियों में फैली हुई अराजकता या ऐसा कोई असंतुलन जिसके संतुलन में कोई बाधा पड़ रही है और साथ में विध्यार्तियों को सिक्षण विधी और प्रभिधी को लेकर कोई दिक्कत या परिशानी तो नहीं है इस आधार पर प्रधाना ध्यापक ये भी भूमी का निभाता है और अपने साथ ही सिक्षण के साथ में जो सिक्षण चिंताएं हैं आज के नवाचार की युग में कैसे हम सिक्षण विधियों और प्रभिधियों का इस्तमाल करके बाल केंरित किरियाओं को पुत्साहित करें इन सब बातों के ऊपर प्रधाना ध्यापक को समय समय बर अपने सिक्षकों के साथ बात करनी चाहिए कोई भी कारकरम अगर हमें आयुजित करना है तो उस कारकरम की समिक्षा और उसके अंदर हम कैसे सुधार कर सकते हैं ये काम भी प्रधाना ध्यापक का ही है साथ में प्रधाना द्यापक की विद्याले जीवन में सक्रिय भागिदारी होती है यानि कि प्रधाना द्यापक की एक विशेश भूमिका है अपनी चीजों को विद्याले के रूप में निभाने के लिए प्रधाना द्यापक अलग-अलग तरीके से अध्यक्ष होता है से आमने सामने संपक पर भरोसा करना और व्यक्तिकत संबंधों और उसके साथ में अपनी भूमिका को पूरा करना यहां पर हमें समंझ में आता है कि जो पारस्परिक अध्यक्ष के रूप में प्रधाना ध्यापकी भूमिका है वो विशेशत है व्यक्तियों की बीच में जो संबंध है और उस संबंधों को आगे बढ़ाने में प्रधाना ध्यापकी भूमिका क्या होगी इस कारिक को अगर प्रधाना चारे करता है तो हम ये कहते हैं कि वो पारस्परिक अध्यक्ष की भूमिका का निर्वहन कर रहा है प्रबंदी की अध्यक्ष से तातपर है हम समितियों, ग्यापन और आपचारिक प्रिक्रियाओं के लिए प्रमुक्स सहारा बने इसी प्रकार प्रतिकूल अध्यक्ष से तातपर है नियंतरन बनाए रखने के लिए तर्ग और तकराव को पसंद करना कभी-कभी प्रधाना ध्यापक को प्रत्यूल अध्यक्ष के रूप में सामना आना पड़ता है जिससे कि वो परसितियों के ऊपर नियंतरन बनाय रखे और तर्क और टकराव के बीच में एक नया रास्ता निकाले जो की विध्यालय की प्रगती के लिए आवश्यक हो के साथ आमने सामने मौखिक संपर्क कारियों की विविदता इसी प्रकार इसी क्रम में जैसा कि हम जानते हैं कि प्रधाना ध्यापक की संख्या शिक्षकों के तुल्ला में कम होती है और प्रधाना ध्यापक आत्निंबर होता है चोटी अभर की कई गित विधियों को वो आईजित करता है और बाधाओं के कारण जो भी असंतोष पैदा हो रहा है उसको भी दूर करने का कार्य प्रधानाचारे करता है प्रधानाचार के कार्यों का लक्षनों को हम और आगे बढ़ा सकते हैं जैसे कि प्रधाना द्यापक एक साजा भाषा इस्थापित करें, चल रहे संचार, अनुसंधान और पेशेवर बाचीत के लिए एक प्रकिरिया, एक अत्यधिक सहभागिता, प्रशाशन स्वनरचना, जिसमें सभी सदस्यों को सामिल किया जाए और परवरतन की प्रकिरिया का समर्थन करने के लिए सेक्षिक प्रणाली के महत्वपूर्ण अन्हिस्सों की भागिदारी शामिल होनी चाहिए, अर्थात प्रधाना द्यापक एक साजा इस्थापित करता है, और नए अनुसंधान और पेशेवर बाचीत को बढ़ावा देता है, और ये सहभागिता प्र रणनीती को लेकर आगे चलता है, टीम बिल्डिंग रणनीती से दातपर है कि जो भी बैठके हो रही हैं, उनको प्रधाना चाहर्य सही से संगठित करे, अर्थात संगठित बैठकों का आयुजन करे, विभाग और संकाय जिम्मेदारियों को साजा करे, नियमित सामाजिक घटनाओं पर चर्चा करे, जानकारी अनभव और विश्यशग्यता साजा करने की उसमें इक्षा होनी चाहिए, ऐसा होने से प्रधाना ध्यापक अपने विध्याले में टीम बिल्डिंग को बढ़ावा दे सकता है, विभाग का अस्त्वत्व और संकाय और कारेलों के के लिए प्रधाना ध्यापक को टीम बिल्डिंग रन्नीती की आवश्यक्ता होती है, प्रधाना ध्यापक की कुछ और भूमिकाएं और जिम्मेदारियां हैं, जैसे एक निर्देशक के रूप में नेत्रत प्रदान करना, संसाधन, बचट आवंटित करना, करमचारियों के बीच के सहियों को पुत्साहित करना, इस प्रकार हम समझ पा रहे हैं कि प्रधाना ध्यापक को एक कुछल नेत्रत प्रदान करने वाला निर्देशक होना चाहिए, बजट आवंटित करना उसे आना चाहिए, और करमचारियों की बीच में सहियों की भावना को वो कैसे पु इसकूल व्यापी लक्षों को इस्थापित करने में मदद करना, और माता पिता के साथ सहियों करना, और इसी करम में जन संपर्ग, छात्र वहवार का प्रभंदन यहां तक प्रधाना ध्यापक की जिम्मेदारियों और भूमका की बात आती है, तो प्रधाना ध्यापक का कार सिर्फ नेत्रत तो करना ही नहीं, बलकि विध्यालय के सुधार के लिए वो कैसे एक अपनी स्ट्राटेजी या कैसे एक व्यू रचना तयार करेगा, उस बारे म साथ सहीयोग करता भी है, और वहां माता पिता के साथ में सहीयोग लेना भी चाता है, इसी प्रकार आज के बदलते परदर्श्व में जहां चात्र वयवार कुछ असंतलित हो रहा है, तो चात्र वयवारों का प्रबंधन कैसे किया जाए, यह भूमिका भी प्रधाना ध्या निभाता है। यहां तक हमने समझा कि प्रधाना द्यापक की समाज के प्रती एक विशेश जिम्यदारी है और एक विशेश भूमिका है। और प्रधाना द्यापक समाज के प्रति अपने जिम्यदारी और भूमिका को अपने विध्यालय के माध्यम से इस्थापित करने की कोशिश करता है। इसी क्रम में समाज के संदर में सिक्षक की क्या भूमिका है। सिक्षक एक नेता, सिक्षक एक गाइड, सिक्षक एक निर्देशक और सिक्षक के कई करतव्य जैसे कक्षा को विवसित करना, पाठ योजना को लिखना और लिखित पाठ योजना के अधार पर छात्रों को निर्देशन प्रदान करना। इसी प्रकार पाठी चर्या विकास और कार्यानवेन के संदर में अनकर्मचारियों के साथ सहयोग और माता-पिता के साथ में बाचीत इसके साथ साथ हमारे सिक्षक कहीं न कहीं कुछ प्रसाशनिक कार्यों में भी व्यस्त रहते हैं आज का जो बदलता परदश है उसमें बहुत जरूरी बात ये है कि एक सिक्षक होने के नाते हमारा करतव भी है कि हम बच्चे को पढ़ाने के साथ साथ उसके माता पिता के साथ भी बाचीत करें और ये जानने का प्रियास करें कि इस बदलते परदश्र के अनुसार क्या बालक विध्यारती में कुछ ऐसा परिवर्तन तो नहीं आ रहा जिससे कि वह अपनी समस्याओं से सामंजस इस्थापित नहीं कर पा रहा है इसलिए ये जरूरी है कि सिक्षक अपनी भूमिका अपने दायत्व को सुचारिय रूप से सम्हाल कर आगे चले और पढ़ाने के साथ साथ वह माता-पिता के साथ भी एक बाचीत की प्रकिरिया को जारी रखें अगर हम सिक्षण की बात करते हैं तो हमें पता लगता है कि सिक्षण पेशे में आसानी से प्रवेश कर सकते हैं शिक्षण नौकरी केवल नौकरी की तुलना में एक बड़ी जिम्मेदारी है इसका देश की विकास और कल्यान पर असर पढ़ता है इस कौम एक उधारण के रूप में जान सकते हैं कि जहां पर एक सर्जन एक बार में एक ही मरीज की बीमारी को दूर करने का प्रयास करता है वही एक सिक्षक एक साथ पचास या सौ बच्चों के मनोबल को बढ़ाता है और उनके अंदर सकारात्मक दश्टिकोंड को जागरत करता है सिक्षक की जो भूमिका है पहले के तुलना में आज काफी विविद है और लगबग हर वेवसाय में सिक्षक अपनी एक व्यापक भूमिका निभाता है एक सिक्षक होने के नाते हमारी जो उत्तरदायत है वो दूसरों के तुलना में बहुत जादा है क्योंकि हम सिर्फ बच्चे को शिक्षत नहीं कर रहे हैं बलकि उसका सर्मागीन विकास करने की कोशिश कर रहे हैं और इस सर्मागीन विकास की कोशिश करने से तातपर है कि हम सिक्षण के माध्यम से एक संभ्रांत भारतिय नागरिक का निर्माण कर रहे हैं और इसलिए शिक्षक को टॉर्च बीरर भी कहा गया है सिक्षक एक ऐसा दीप है जो कि हजारों दीपक को एक साथ जलाने का कारे करता है अर्थाथ एक सिक्षक एक दीपक है और ये दीपक अपने जैसे कई दीपकों को आगे बढ़ाने का कारे करता है जो की राष्ट के निर्माण में अपनी विशेश भुमिका का निर्वहन करते हैं जब हम कोई भी सिक्षन प्रकिरिया से गुजरते हैं तो उसके बाद में हमारे अंदर एक पेशेवर्च हमता का विकास होता है और यह पेशेवर्चमता का विकास हम अपने सिक्षक के माध्यम से ही ग्रहन कर पाते हैं एक सिक्षक विध्यार्तियों को सिक्षक के माध्यम से जीवन में व्यभार में सच्चाई की सिक्षा देता है विध्यार्टियों को जो भी कटनाई होती है जो भी जिग्यासा होती है और वो जो भी जानने का प्रयास करते हैं उन सब के लिए वे अपने सिक्षक पर ही निर्भर करते हैं इसलिए सिक्षक को ज्यान का भंडार या knowledge of encyclopedia कहा गया है इस प्रकार हम पाते हैं कि एक सिक्षक एक मारदर्शन के रूप में भी काम करता है और सिक्षक के मारदर्शन में प्रतेक व्यक्ति बालक सिक्षा को उसके वास्तविक अर्थ में गरहन कर मानुविय गत्यविधियों को प्रतेक छेत्र में उसका प्रचार और प्रसार करता है अर्थात समाज के संदर्व में सिक्षक ही एक विशेश भूमिका है और सिक्षक ही ये भूमिका ही व्यक्ति को मानविय गत्विधियों में प्रचार और प्रसार का मौका और अवसर प्रदान करती है इस प्रकार हमने समाज के संदर्व में प्रधाना ध्यापक एवं सिक्षक की भूमिका को जानकर यह समझने का प्रयास किया कि प्रधाना ध्यापक और सिक्षक दोनों ही समाज में एक विशेश भूमिका का निर्वहन करते हैं जहां पर प्रधाना द्यापक की भूमिका एक विध्यालाय में सर्वोपरी है, सर्वोच है वहीं एक सिक्षक, एक कैटलिस्ट की तरह कार करता है, जिससे कि वो समाज के लिए भावी नागरिकों का निर्माड कर सके और ऐसे भावी नागरिक जिनके अंदर राष्ट प्रेम ह राष्टिय भावना हो और भारतिय मुल्य हो इस प्रकार इन तीनों चीजों को संग्ठित करके जो विध्यारती हमें प्राफ्थ होता है, उसमें कोई भी शक नहीं किया सकता कि वो हमारे समाज और वो हमारे देश के लिए अपनी भूमिका का निर्वहन पूरी जिम्यदार के साथ में करेगा, हम आशा करते ही कि आप सभी ने इस प्रक्रण के माध्यम से प्रधाना ध्यापक और सिक्षक की भूमिका को अच्छी तरह के से समझ लिया होगा, धन्यवाद